आदित्य रूद्र वश्व और शमस्त महरी सीगन भी यहीं मौझूद हैं। ऐसा कहकर सतुरु दमन श्रीकर्शन ने अठास किया। तब तुरन थी उनके सब अंगों से बिजली सी कानती वाले अंगुष्ठा आकार सब देवता जिखाई देने लगे। उनके ललाट देश में बर्मा वक्षतल में रुद्दर बुजाओं में लोखपाल और मुख में अगनी देव थे आदित्य शाद्य वसू अस्मनिक माया दिया दिया थे यह सब उनके स्रीय से अभिन जान पड़ते थे श्रीकर्शन के इस बहंकर रूप को देखकर सब राजा उने भैबीत होकर नेतर मुद लिये केवल दुरुनाचारिय भिसम विदूर संजय और इसी लोग ही उसका दर्शन कर सके क्योंकि भगवान ने उन्हें दिवद्रिष्टी दे दी थी पुनात्माओं अभी तक आप जिससे भी बात करते हो कि गीता जी का ज्यान किसने बोला पुरंत कहते हैं तपाक से कह देते हैं श्रीकर संजी ने बोला इसमें कोई दोराय नहीं है ये बिलकुल अग्यानी है इनको क्या है इंका पता नहीं किसी चीज़ का अब गीता जी अध्याय नंबर 11 के स्लोक नंबर 47-47 में यदी श्रीकर संजी गीता बोल रहे होते ये सब नहीं कहते कि अरजुन ये मेरा वास्तविक विराट रूब आज से पहले तेरे से पहले किसी ने कभी नहीं देखा और नहीं आगे ये किसी यग से तप से जब से दान से दर्म से क्रिया से ये नहीं देखा जा सकता ना वेदों वरनित विदी से भी नहीं देखा जा सकता इ जितने भी अपने हिंदु धर्म के ब्राह्मन, गुरू, रिशी, महेरिशी थे और वर्तमान में हैं ये सभी अज्ञानी थे ये धार्मिक टीचर कैलाते थे लेकिन अपने सलेबस से परिचित नहीं थे तो ये जो टीचर अपने सलेबस से परिचित नहीं है अपने पाठे कर्म की पूस्तकों में लिखे विवरन से परिचित नहीं है तो वो टीचर विर्थ है वो ठीक नहीं वो अज्धापक ठीक नहीं वो विदार्चियों का नासिक है उनके जीवन को विर्थ कर रहा है ठीक ऐसा ही आचरन ऐसा ही विवहार अभी तक के हिंदू गुरुओं का था रहा अब इस दास पे किरपा की है प्रमेश्वर ने इस यथारत ज्यान को आपके समक्स पहुँचाने की और इसमें ये वही अग्यानी गुरु लोग आपको भरमित करते रहते हैं कि रामपाल जूट बोलता है ऐसे ही प्रमेश्वर कबीर जी के साथ किया था इन लोगों ने आज से 600 वर्स पहले लगवग जो प्रमात्मा सन 1398 से 1518 तक यही लीला करके गए थे यह तत्व ग्यान समझाया करते थे जो आज दास आपको बता रहा है और सभी सद्गरंतों में परमानीत है उसमें के ब्रहमन गुरु रिसी जितने भी अपने रोजी रोटी चला रहे थे वो प्रमात्मा से एक दम खिन हुए और पूरे समाज को भगवान का विरोधी बना दिया था कि कबीर तो ऐसिक्सित है यह जूटा है ब्रमा विश्वन महिस के विसे हमें यह गल्ट उट पटांग बातें करता है यह वेदों और गीता और पुराणों से परिजित नहीं है क्योंकि इसको वेदों और गीता के ग्यान से साइद परिचित ही होंगे और यह गुरू लोग जो संस्कर्ट जानते हैं और सभी सास्तर संस्कर्ट बासा में लिपी बद्ध है इसलिए इनकी दाल गली रही यह संस्कर्ट बोलते रहे जैसे गीता जिद्ध है नम्रठारा के स्लोक नमबर 66 को यह स्वेम बोलते तो हैं संस्कर्ट सही अनुआद करते हैं गल्त सर्वधर्मान परितज्माम एकम सर्णम वरज एहम तवा सर्वपापे भ्यमुक्षामी माशुच यह नोकान संस्कर्ट तो ठीक बोल देते हैं अनुआद करते हैं कि तू सब कर्मों का असरे त्याग कर मुझ एक सर्वधर्मान वरजमाने जाना होता आना नहीं होता ऐसे ही आप जी को फर्मित कर रहे हैं इन अग्यानियों से आपने स्वेम नम्टना है इन से दूर हटना है और यथार्थ ग्यान को पैचानना है इसका अर्थ बनता है गीता ग्यान दाता कहता है कि सर्वधर्मान परितजमाम मेरे सतर की जितनी भी साधनाएं हैं धर्मिक क्रियां जो तू ने की हैं जैसे वेदो मवरनित बरहम जो है ओम नाम ब्रहम का है ओम नाम का जाब पांचों यग दान धर्म ये तू ने किये हैं मेरे सतर के मुझ मैं छोड़ दे फिर मैं तुझे यहां से मुक्ष कर दूँगा अपनी कैद से अपने जाल से उसके बाद तू उस सर्वध सक्तिमान की सर्णमजा एकम ने एद वितिये जिसके समान कोई दूसरा ना हो अर्थात उस सम्रथ उस परमेश्वर की सर्णमजा जिसकी करपासे तू परम सांती को तथा सनातन परमधाम को यानि सासवतं सथानम सनातन परमधाम को पराब्थ हो जागा इसे सिदे गीता ग्यान दाता जैसे गीता जी देह नमबर 18 के स्लोक नमबर 62 में कहा है कि अर्दुन तू सर्वे भाव से उस परमेश्वर की सर्ण में जा जिसकी करपा से तू परमस्यानती को और सनातन परमधाम को यानि सासवतन सथान को यानि जहां जाने के बाद फिर कभी मरत्यों नहीं होती उसको प्राफ्ट हो जाएगा उसी को सेकंड किया गीता जी देह नमबर 18 के स्लोक नमबर 66 में कि उसकी सर्ण में जाना है तो सर्व धरमान परीतज माम एकम सर्ण मरच मेरे सतर के सभी पूजाओं को टाग करतों केवल उस एक सर्व सक्ती मान की सर्ण में चला जा वरज माने जाना होता है आना नहीं होता है फिर कहता तब मैं तुझे एहम तवा सर्व पाप ब्यमक्शामी मासुच फिर मैं तुझे अपने जो मेरे लोक में तुझे दंड भोगने पड़ते थे कुटा गदा सुवर बनिकै क्योंकि हम क्या करते थे हम क्या करते रहे ओम नाम के जाब की जो भी सादना कमाई जो बगती सकती बनती थी और यग धर्मा थी जो हम करते थे हम स्वरग में यबर्हम लोक में जाकर उसको नश्ट कर देते थे हमारे उपर ये पापों का दंड जियोंका तो रह जाता था और हम फिर कुते गदे सूर बनकर यहां कस्ट उठाते रहते थी अब ये कह रहा है कि मेरे सतर की जो तूने साधनाई की हो मुझे छोड़ दे फिर मैं तुझे मुक्त कर दूँगा मेरे लोक में तू रहा है और इसका किरा दे मुझे गो तो उसका ये किरा है इसका ये भाड़ा है इसके होटल का ये बिल हम चुकता कर देंगे फिर हमें बंदक नहीं रखेगा ये तो फिर हम अपने बगवान के पास सतलोक मच ले जाएंगे जहां जाने के बाद फिर कभी मर्टू नहीं होती वह सदा युवा सरी रहता है ऐसी ही शिरिष्टी है अपने अत्माओं अभी तक शिरी कर्सन जी को ये भोले सरधालो और इनके गूरू क्या बता रहे हैं कि ये अखिल बर्मांड का नायक है यानि सोब बर्मांडों का स्वामी है और फिर ये भी कहते हैं कि ये शिरी कर्सन विष्णु जी ही स्वेम है और फिर ये भी कहते हैं ये कि रजगुन बिर्मा जी है सत्गुन विश्णु जी है तमगुन शिवजी है इनके ग्यान का कोई आधार नहीं एक तरह तो कहते हैं कि अखिल बर्मांड का स्वामी जगत गुरू परमेश्वर सबका मालिक पूर्ण आवतार और फिर किसी ने परसन किया क्या बिर्मा विश्णु महेश्जी की मर्टु होती है ते चतुर लोग गुरू उतर देते हैं मर्टु तो नहीं कह सकते इतना आवस्य है कि ये तीनु देवता जब सरग समाप्त होता है ये विराट परमातमा में विलीन हो जाते हैं फिर सरग प्रहारम होता है ये फिर परगट हो जाती है अब ये और के हो गया फिर जनव मर्टु नहीं होई चल ऐसे ही हम ला लें तो भी जनव मर्टु हैं इनकी लेकिन ये ज्ञान तो प्रिचित है नहीं अपनी चतुरता से दुनिया को भरमित करना खूब जानते हैं एक तरफ तो कह रहे हैं कि बिर्मा विष्णु महिस जगत गुरू बता रहे हैं और अखिल बर्महांड का स्वामी और पूर्ण अवतार और फिर कह रहे हैं ये विष्णु जी अवतार है अपने आत्मों शिरी किर्सन अर्थात विश्णु जी जगत गुरू क्योंकि ये मानते रहे कि गीता जी का ग्यान शिरी किर्सन दी ने दिया और गीता जी का ग्यान बहुती एद भी तिये है लेकिन शिरी किर्सन जी ने अर्थात विश्णु जी ने विष्णु जी कहो चे श्री किर्शन जी कहो गीता जी का ग्यान नहीं दिया श्री विष्णु जी को तो कैख है भी नहीं पता अज्धात्म ग्यान का ना वेदों का अर्था श्री किर्शन जी को तो कैख है भी नहीं पता ना गीता जी का ना वेदों का अब ये बातें जो आप जी के गले नहें उतर पा रही थी अब उतरेंगी क्योंकि आप सिक्सीत है और परमान मारे साथ है सदगर्द मारे पास है आराम से आप समझेंगे के अब सबसे पहले यह कंसेさप्ट कंशप्ट करते हैं कि श्री किर्सन जी इज विष्णूूँ है श्री किर्सन ही विष्णूंथा याणी जो किर्शृ किर्सन रृपनुठ में विष्णूंध ही आय थि動画 मारकंडे पुरान करेसे मारकंडे पुराण इसके 123 परिश्ट पर आपको लेच लोगा देघा है 123 परिश्ट पर संसित पारकिंड रे पुरान एक ही परमात्मा के तरविद रूप मर्माजी की आईव आदी का मान वैस्रिष्टी का संसित वनन 123 परिश्ट पर यहां देखिए है सारा कुछ बता करके क्रुफ्टुकी ने कहा बगवन ये बताए जा रहे हैं यहां सारा इस पर एक सुतेश पर इस तरह श्वंभू परमात्मा की तीन अवस्थाइं होती है रजोगुन परधान बर्मा तमोगुन परधान रूद्र और सतोगुन परधान विश्वपालक विश्णु है आगे सुना है यही तीन देवता है और यही तीन गुन है यह तीसे दो गया कि यह तीन गुन है बरमा विश्णु महेश परजगुन तमोगुन सतोगुन परधान भी है और यही तीन गुन है अब आपको दिखाते हैं शिरी किर्षन ही विश्वनु थे शिरी सुधा सागर में शिरी मद्भागवत सुधा सागर गीता प्रैस गोरखपुर से प्रकासित है और इसके 549 प्रष्ट पे यह गीता प्रैस गोरखपुर से प्रकास्षक में मुद्रक हैं गीता प्रेश्ट गोविन भनकारियले कुलकता का सिंस्थान इसके पान्शो उनन्चास पर आपको लेशनते हैं पान्शो उनन्चास प्रेश्ट पर दसम सकंद अज्धाय तीन जिसमें भगवान के अविर्भाव का आवसर आया जनम का आवसर आया और अविर्भाव मने जनम श्वर्ग में देवताओं की दुन्धूबियां अपने आप बजुठी उसी समें सब के हरदे में विराजबान भगवान विश्णू देव रूपिनी देवकी के गर्ब से परगठ वे जनम लिया विश्णू जी ही स्री कर्शन रूप में परगठ वे अब आपने सर्फ इतना ही लेना है कि स्री विश्णू ही देवकी के गर्ब में परगठ वे श्री कर्शन ही विश्णू है अब शिरी विश्णों अर्था शिरी किर्शन जी जगत गुरू है या अज्यानी है ये अपने सद्गरंथ ही प्रमानित करेंगे देखिएगा शिरी मद्द देवी भागवत गीता प्रहश गोरपुर्शे परकासित है शिरीमत देवी भागवत संक्सीत सचीतर मोटा टाइप हिंदी केवल हिंदी संपाद गन्मान परसाद पोदार चिमनलाल गो स्वामी परकास से के में मुदरकें गीता प्रेश गोरकपुर गोविन मौनकार अले कोलकाता का संस्थार इसके 28 प्रिश्ट पर पर्थम सकंद में पहला सकंद संक्सीत देवी भागवत प्रिश्ट 28 पर नारद जी और व्यास जी का शमवाद है नारद जीन का मा भाग व्यास जी तुम इस विशे में जो पूछ रहो ठीक यही परसन मेरे पिता जी ने यानि बर्मा जी ने भगवान शिरी हरीशे अर्थात विश्ट जी से किया था अब विश्ट जी समझो चे शिरीकरसन जी देवा अधिदेव भगवान जगत के स्वामी है लक्समी जी उनकी सेवा में उपस्तित रहती है दीव कोस्ट मनी उनकी सोभा बढाती है विश्ञंग चाकर गुष्ट